दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम लोग एक रेस्टोरेंट के लिए website क्रिएट करने वाले हैं with the help of WordPress. इस पूरे के पूरे website को बनाने के लिए आपको कोई भी previous coding knowledge, programming knowledge होने की कोई ज़रूरत नहीं है। WordPress के अंदर ये काम आधे घंटे के अंदर बहुत ही ईजिली हो जाएगा। मैं आपको इस website का डेमो चेक कराता हूँ कि इसके अंदर क्या-क्या फंक्शनैलिटी और फीचर्स है, लेकिन उससे पहले ये website किसी restaurant की रहने वाली है तो जाहिर सी बात है इसका ऑनलाइन प्रेजेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस website को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे domain रेसर का, जो आपको वेब hosting एंड domain की सर्विसेज यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं। इसके बारे में भी हम लोग बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे डेमो के बाद। ये हमारा एक website है, मैं इसको यहाँ पे रिफ्रेश कर देता हूँ। रिफ्रेश करने पे इसका लोडिंग टाइम काफ़ी फास्ट है because of hosting. एक अच्छे hosting के साथ अगर आप जाओगे तो website जल्दी लोड हो जाएगा। इस केस में हम लोग domain रेसर का यूज़ करेंगे, राइट। यहाँ पे पीछे आपके सामने आप नोटिस करोगे तो एक वीडियो लगा हुआ है जो कि कंटिन्यूस प्ले हो रहा है। अगर ये आपको अटक करके दिखे तो because of recording हो सकता है, क्योंकि मैं रिकॉर्ड करता हूँ तो सिस्टम पे लोड पड़ता है, वरना ये बहुत स्मूथली यहाँ पे रन कर रहा है। ऊपर अगर लेफ्ट हैंड साइड पे अगर आप देखोगे तो आपके पास एक लोगो है और ये आपका नेव बार यानी कि नेविगेशन सेक्शन है। होम, अबाउट, मेन्यू, कॉन्टैक्ट और रिजर्वेशन का एक ऑप्शन है। यहाँ पे पीछे आपके साथ बैकग्राउंड में आप चेक कर सकते हो वीडियो प्ले हो रहा है। यहाँ पे आप टाइटल वगैरह लिख सकते हो, अपने शॉप का नाम लिख सकते हो, रिजर्वेशन का एक ऑप्शन है, एक्सप्लोर मोर का एक ऑप्शन है। नीचे अगर स्क्रॉल करते हैं तो the BBQ place और यहाँ पे आपके सामने दो डिश के पिक्चर्स हैं। आप इसे बहुत ईजिली चेंज कर सकते हो, सारे कंटेंट को चेंज कर सकते हो, बटन पे क्लिक होने पे कहाँ जाएगा पर्सन उसे भी आप चेंज कर सकते हो, वो भी हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। फिलहाल नीचे आते हैं यहाँ पे तो ये आपके क्लाइंट्स हैं और, और नीचे आएंगे तो feature, delicious, fresh from the grill, जो भी आपको लिखना हो, और यहाँ पे आ जाएंगे आपके फूड आइटम्स। इमेजेस बहुत ज़्यादा हाई क्वालिटी है। यहाँ आपके, आपके सामने एक हेडिंग है, उसका प्राइस है, आप इसे आईएनआर में भी लिख सकते हो और प्रोडक्ट का नाम आप लिख सकते हो, छोटा सा डिस्क्रिप्शन आप दे सकते हो। एनिमेशन देख रहे हो काफ़ी अच्छा है और ये सारा कुछ बिना कोडिंग नॉलेज के बन जाएगा। यहाँ पे आपके सामने आपके कस्टमर के फीडबैक है और नीचे आपका फुटर सेक्शन है। यहाँ पे मैं ऊपर आता हूँ, अगर मैं अबाउट अस पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे हमारे सामने अबाउट अस का पेज ओपन होगा। तो ये हमारा अबाउट अस का पेज है, इसके ऊपर भी एनिमेशंस अप्लाई किए गए हैं। अबाउट अस, नो मोर, कुछ लाइनें आप यहाँ पे लिख सकते हो। बैकग्राउंड में एक इमेज है, उसके ऊपर ब्लैक कलर का ओवरले है, स्टिल वो अच्छा लग रहा है। नीचे स्क्रॉल करें तो यहाँ पे आप चेक कर सकते हो ये सारी चीज़ें और यहाँ पे कुछ इमेजेस हैं। ये आप देखोगे तो ये सारा डिटेल्स आपको मिलेगा और एनिमेशन आप इस पेज के ऊपर भी लगा सकते हो। मैंने फ्रंट पेज के ऊपर लगा करके रखा है, उसी मेथड को फॉलो अप करते हुए सारे के सारे पेजेस पे आप एनिमेशन लगाओगे।
ये आपके शेफ़ के डिटेल्स हैं। यहाँ पे आते हैं, मेन्यू के ऊपर जाते हैं। मेन्यू पे जाने के बाद ये आपके मेन्यू का पेज है। यहाँ पे आ जाओगे, आपके डिटेल्स हैं प्रोडक्ट्स के, और वही चीज़ है जो हमने फ्रंट पेज पे भी चेक किया, लेकिन यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कुछ देखने को मिल जाएगा। नीचे अगेन आपका फुटर है। यहाँ आते हैं, कॉन्टैक्टस का एक पेज मिलेगा और ये आपका कॉन्टैक्टस का पेज है। आपके कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं, ये आपका एक फॉर्म है, यूज़र इसको फिल कर सकता है। खाली फिल करोगे तो ये बोलेगा पहले डिटेल्स पास करो। राइट हैंड साइड पे यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा आपका गूगल मैप। ये website पूरे तरीके से मोबाइल फ्रेंडली है, डिवाइस फ्रेंडली है, टैबलेट फ्रेंडली है। तो अगर आप इसे मोबाइल के ऊपर देखो, टैबलेट पे देखो, कंप्यूटर, लैपटॉप, किसी भी स्क्रीन के ऊपर देखो, सारे के सारे एनिमेशंस आपको दिखेंगे और ये हर जगह पे अच्छा ही दिखेगा आपको। तो अगर आपका क्लाइंट मोबाइल, टैबलेट कहीं से भी आपकी website को चेक करता है, डोंट वरी, काफ़ी अच्छा लुक आएगा आपके website का, वो आप यहाँ भी चेक कर पा रहे हो। तो ये सारे के सारे डिवाइस को अडॉप्ट करेगा। तो मैं यहाँ से इसको करंटली क्लोज कर देता हूँ। तो ये कुछ क्विक ओवरव्यू था आपके इस प्रोजेक्ट का, इस website का। आप इसमें क्या सीखने वाले हो। ये रिजर्वेशन का बटन काम नहीं करता है, हम इसको रिमूव करेंगे। अगर आप चाहते हो कि ये रिजर्वेशन वाला भी चले और यहाँ से टेबल रिजर्वेशन हो जाए, स्विगी और जोमेटो की तरह ऑनलाइन खाना ऑर्डर हो जाए और साथ में आपको एक एंड्रॉयड एप्लीकेशन भी मिल जाए, तो उसके लिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप जाए हमारे चैनल के ऊपर और प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको जाना है। प्लेलिस्ट सेक्शन को जब आप ओपन करेंगे, how to create a website using WordPress का प्लेलिस्ट मिलेगा, इसको ओपन करोगे। इसको आप ओपन करेंगे तो इसी सीरीज के अंदर आपको एक वीडियो मिलेगा, how to create a food delivery restaurant booking website, ये आपको मिल जाएगा। और इसके अंदर proper payment option, Android application setup करना, रियल टाइम पे स्विगी और जोमेटो की तरह कस्टमर के ऑर्डर्स को पिक करना, एंड्रॉयड एप्लीकेशन के ऊपर साथ में website, ये सारा का सारा काम आप इस सीरीज़ के अंदर सीख जाओगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जाकर के देखें, यहाँ पे आपको web designing, web development, software development, game development, programming, e commerce website, search engine बनाना, चैटिंग एप्लीकेशन बनाना, बहुत कुछ है जो मैंने ऑलरेडी करा रखा है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। अब देखिए, इस website को मैं डायरेक्टली लाइव बनाने वाला हूँ, ऑनलाइन बनाने वाला हूँ domain hosting के ऊपर। सो अगर आपके पास domain और hosting करेंटली नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस वीडियो को फॉलो करते रहें। आप एक काम करो, डिस्क्रिप्शन से आप इस वीडियो का लिंक ले लो, WordPress को अपने ही कंप्यूटर पे कैसे इंस्टॉल करते हैं आप सीख लो और उसके बाद आप इस ट्यूटोरियल को फॉलो कर सकते हो, क्योंकि मैं WordPress को ऑनलाइन इंस्टॉल करने वाला हूं। मैं बाद में आपको ये भी बता दूंगा कि अगर आपने इस वीडियो को फॉलो किया है तो फिर अपने कंप्यूटर से ऑनलाइन कैसे लेकर के आना है, तो हम दोनों डिस्कस कर लेंगे। किसी भी website को बनाने के लिए कम से कम दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है जो कि कंपलसरी है।
एक होता है आपका domain नेम, एक होता है आपका hosting. ये वो कंपलसरी चीज़ें हैं जो website को ऑनलाइन लेकर के आने के लिए चाहिए ही चाहिए, मैंडेटरी चीज़ें हैं। domain होता है आपका नाम, आइडेंटिटी, पहचान। Google dot com, Facebook dot com, domain racer dot com, ये एक नाम है। जैसे ह्यूमन बींग्स के नाम होते हैं, हम लोगों के नाम होते हैं, अमन, अंकित, सुमित, पहचान है ना, है हम ह्यूमन बींग्स, इंसान है। लेकिन अब हर एक को इंसान के तौर पे नहीं बोला जा सकता ना, तो इसकी एक नाम दी गई है। ऐसे ही अलग-अलग website के अलग-अलग कंपनीज के एक नाम होते हैं। ऑनलाइन दुनिया में, website की दुनिया में इसे हम domain कहते हैं। hosting वो जगह होती है जहां आपके website के फाइल्स रहेंगे, जैसे आपका कोड, इमेजेस, स्टाइल शीट्स, ये जो भी फाइलें हैं जिस जगह पे आप रखोगे वो आपका hosting है। जैसे अगर आपका नाम अमन है तो अमन आपका domain नेम है, आइडेंटिटी है। अमन जिस घर में रहता है वो अमन के लिए एक hosting कहलाएगा, ठीक है। अमन इस जगह पे प्रेजेंट है। तो कुछ ये चीज़ें होती है। domain रेसर को यूज़ करने का बेनिफिट मैंने आपको चेक कराया था, website बहुत फास्ट लोड हो रहा है, इवन पीछे एक वीडियो लगा हुआ है हमारा यहाँ पे, स्टिल ये फास्ट लोड हो रहा है, कोई बफरिंग आपको देखने को नहीं मिलेगा, राइट। सो 16 क्रॉस की फास्टर स्पीड मिल जाती है आपको, और कई सारे प्लान में तो 20 क्रॉस का भी स्पीड आपको मिल जाता है। ये एक अच्छा ऑप्शन है। अगर आपको सिर्फ domain की रिक्वायरमेंट हो, नीचे स्क्रॉल करना, यहाँ पे अपना domain नेम डालना, डॉट कॉम डॉट इन जो भी सेलेक्ट करना हो करना, गो क्लिक करके कंप्लीट कर सकते हो प्रोसेस को। हम इस ट्यूटोरियल में दोनों चीज़ें सीखेंगे। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ वेब hosting के ऊपर। वेब hosting पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो डिटेल्स आप रीड आउट कर सकते हो। लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी है, प्योर एसएसडी डिस्क स्पेस है, एसएसएल सर्टिफिकेट फ्री है। एसएसडी जो होता है आपका काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है। एसएसएल होता है आपका एचटीटीपीएस, जो कि आप इस जगह पे देख सकते हो और हमारे इस website के ऊपर भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। ये आपका एसएसएल सर्टिफिकेट कहलाता है। नीचे स्क्रॉल करते हैं, जो प्लान स्टार्ट होते हैं यहाँ पे बेसिक प्लान है आपका फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ, बहुत छोटी सी अमाउंट है। एडवांस्ड प्लान जो है हैवी ट्रैफिक के लिए ये है आपका two forty nine rupees per month. अगर आप एक स्टूडेंट हो और आपको सिर्फ स्कूल या कॉलेज का प्रोजेक्ट ऑनलाइन लेकर के आना है तो 90% केसेस में ये वाला प्लान आपके लिए सूटेबल है। सस्ते में आपका काम हो जाएगा। आप अपने प्रोजेक्ट को एक साल के लिए आठ नौ सौ रुपये के अमाउंट पे आप ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। आप इस प्लान की तरफ जा सकते हो। अगर आप एक वर्किंग प्रोफेशनल है, वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट का काम शुरू करना चाहते हैं या कर चुके हैं, तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा एडवांस्ड वाले प्लान पे ही जाए, क्योंकि आप इसमें अनलिमिटेड वेबसाइट्स को होस्ट कर सकते हो और बार-बार आपको hosting खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप क्लाइंट से पैसे बार-बार अच्छा खासा हर क्लाइंट से अर्न कर सकते हो। मुझे ट्यूटोरियल बनाना है तो मैं यहाँ पे सिल्वर प्लान की तरफ जा रहा हूँ, जिसके अंदर मैं तीन website को होस्ट कर सकता हूँ। अनलिमिटेड एसएसडी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल अकाउंट्स है, बैंडविड्थ, लाइट स्पीड टेक्नोलॉजी।
जैसे जैसे आप ड्यूरेशन को इंक्रीज करते हो प्राइस आपका कम होता चला जाता है। मैं एक सालों के लिए जा रहा हूँ, व्यू मोर पे क्लिक करते हैं। व्यू मोर पे क्लिक करने के बाद ये आपको बोलेगा domain नेम सेलेक्ट करो, डॉट कॉम डॉट इन जो भी आपको चाहिए हो, यहाँ बहुत सारे ऑप्शन है, आप यहाँ से सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम देख लेते हैं हम क्या ऑप्ट कर सकते हैं। लेटेस्ट से साइबर रेस्टोरेंट रख लेते हैं हम लोग यहाँ पे। तो मैंने लिखा साइबर रेस्टोरेंट, नाम आप जो मर्जी रख ले, एक्सटेंशन यहाँ से सेलेक्ट कर ले, डॉट इन डॉट कॉम जो भी है, और चेक पे क्लिक करें। ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि ये आपको एक बार में मिल जाएगा, नो। domain जो होता है एक पर्टिकुलर एक्सटेंशन में यूनिक होता है। पूरे दुनिया में एक ही बंदा एक पर्टिकुलर नाम को रजिस्टर कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। तो अगर आपको ये ना मिले, कुछ स्पेलिंग कम कर देना, ज़्यादा कर देना, ऐसा आपको चेंजेस करने पड़ सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करोगे तो एक कंटिन्यू का ऑप्शन मिलेगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद मेक श्योर आप यहाँ से एक बार फिर से रीड आउट कर ले। सिल्वर प्लान है, तीन website होस्ट कर सकते हो। डिटेल्स आप रीड आउट करके एक साल, दो साल, तीन साल जो आपको सही लगता है आप सेलेक्ट करें। प्राइस आपको यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो ओल्ड प्राइस है तीन हज़ार तीस रुपये, बट करंटली हमें ऑफर के जरिए ये मिल जाएगा twenty two hundred seventy one. और थ्री ईयर्स के लिए आप जाओगे तो आप वन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास सेव कर लोगे। मैं वन ईयर के लिए जा रहा हूँ। कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद अगेन कंटिन्यू, और यहाँ पे आपका domain नेम आ जाएगा। कुछ भी एक्स्ट्रा आपको दिखता है आप यहाँ से डिलीट कर दोगे उसे, और अगर चेंजेस करने हो तो एडिट कर लोगे। domain नेम और साथ में प्लान आपका hosting का सेलेक्टेड होने के बाद ये आपका प्राइस है। चेकआउट के ऊपर क्लिक करें। चेकआउट पे क्लिक करने के बाद ये आपको बोलेगा first name, last name, email, phone number, address, आपका पासवर्ड, कंफर्मेशन पासवर्ड, और उसके बाद आपको अपना ऑर्डर प्लेस करना है। जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो उसी तरीके से आपको ये डिटेल्स पास करनी है। आज के टाइम पे किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस कैसे की जाती है, बड़ा ही आसान है। एक बार आप इसको सक्सेसफुल कर लेते हो, इसके बाद आप आ जाओगे इनके मेन पेज पे। मेन पेज पे आने के बाद यहाँ एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ये आपको ईमेल एड्रेस और पासवर्ड प्रोवाइड करने को बोलेगा। वो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड आप दोगे जो आपने जस्ट पीछे वाले स्टेप में दिया है अपने ऑर्डर को प्लेस करने के लिए। तो मैंने इसको डिटेल्स प्रोवाइड कर दिया है। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे आपको नंबर्स यहाँ पे शो हो जाएगा, डोमेन्स का नंबर शो हो जाएगा। आप चले जाओगे सर्विसेज पे। सर्विसेज पे जाने के बाद जो भी domain आपने सेलेक्टेड किया है वो आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। मेरे केस में मेरे पास करंटली दो डोमेन्स हैं ऑलरेडी, तो मैं आपको इस वाले के ऊपर काम करके दिखाता हूँ। domain नेम आपको दिख रहा है, आप एक्टिव के ऊपर क्लिक करोगे। ये जो इंटरफेस आप चेक कर पा रहे हो, राइट हैंड साइड पे नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा log in to C panel, आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपका सी पैनल है।
domain रेसर आपको 100 प्लस ऑप्शंस प्रोवाइड कर देते हैं, तो आप इस hosting के ज़रिए काफ़ी कुछ सीख सकते हो वेब डेवलपमेंट के करियर में। जैसे कि ईमेल के लिए दुनिया भर के ऑप्शंस हैं, जेट बैकअप के लिए ऑप्शंस हैं आपके पास, फाइल्स के लिए ऑप्शंस हैं, बहुत सारे ऑप्शंस हैं। इवन एसईओ के लिए भी सेपरेट चीज़ें आपको दी गई हैं। हम इस ट्यूटोरियल में WordPress का यूज़ करने वाले हैं, तो हम नीचे आ जाएंगे। WordPress के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है और मेक श्योर आप यहाँ से बिल्कुल करेक्ट domain सेलेक्ट करें। अगर आपके पास मल्टीपल डोमेन्स हो तो जिस पे आपको काम करना है वो सेलेक्ट करें। जो भी WordPress का लेटेस्ट वर्जन हो वो यहाँ से सेलेक्ट करें और इस डब्ल्यूपी को यहाँ से हटा ले। यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करें, अपना टाइटल वगैरह चेंज करना हो तो कर ले website का, वरना अभी कोई ज़रूरत नहीं है, हम इसे कर लेंगे अब आगे जा कर के। यहाँ पे आपको WordPress का एडमिन का यूज़र नेम देना है और इस जगह पे आपको पासवर्ड प्रोवाइड करना है, वो आप प्रोवाइड करें। ईमेल एड्रेस करेक्ट पास करें ताकि अगर आप पासवर्ड भूल जाए तो रीसेट पिन वगैरह मंगा सके। नीचे स्क्रॉल करोगे, इंस्टॉल का एक ऑप्शन है, उस पर क्लिक करें और आपका WordPress जो है वो आपके domain के ऊपर इंस्टॉल हो जाएगा। यहाँ पे आपको कंग्रेचुलेशंस का एक मैसेज देखने को मिलेगा। अब जो भी आपकी website है, जो भी आपका domain है, आप उस पे जाओगे। इस पे जाने के बाद आपको slash W P minus admin लिखना है और एंटर प्रेस करना है। ये जो आपको इंटरफेस दिखेगा ये आपके domain का, जो कि hosting के ऊपर है, domain रेसर के, ये आपका वो इंटरफेस है WordPress के डैशबोर्ड लॉगिन का। हमने थोड़ी देर पहले एडमिन और एक पासवर्ड जनरेट किया था, वो डिटेल्स आपको सही तरीके से पास करना है और लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद ये आपका WordPress का डैशबोर्ड है, जो कि अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वीडियो को चेक करोगे तो भी आप अपने computer में WordPress को इंस्टॉल कर लोगे। अब जो मैं काम करने जा रहा हूँ वो आप डायरेक्टली ऑनलाइन भी कर सकते हो स्टेप बाय स्टेप, या फिर अगर आपके पास सर्वर नहीं है और आप लोकल होस्ट पे हो तो आप वहाँ भी कर सकते हो। तो मैं अब डायरेक्टली लोकल होस्ट पे काम करूँगा और फिर आपको एक बैकअप फाइल लेकर के ऑनलाइन माइग्रेट करना सिखा दूंगा कि domain hosting के ऊपर website को कैसे माइग्रेट किया जाता है। तो अब जो आप इंटरफेस देख रहे हो, ये WordPress का जो इंटरफेस है ये मेरे लोकल होस्ट पे है, लोकल computer पे है। इसे मैंने XAMPP सर्वर के अंदर इंस्टॉल किया है। ये मैंने आपको बताया, डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वीडियो के ज़रिए आप ये चीज़ सीख सकते हो। आप इस काम को डायरेक्टली ऑनलाइन भी कर सकते हो। WordPress में website बनाने के दो तरीके हैं। पहला है आपका फ्रॉम स्क्रैच बिगिनिंग, सारा काम आप खुद करो, ए टू जेड चीज़ें आप बनाओ। दूसरा होता है आपका बने बनाए टेम्पलेट्स को यूज़ करना, थीम्स को यूज़ करना अपने प्रोजेक्ट के अंदर और उसे इम्प्लीमेंट करना, और ये तरीका काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है, तो हम भी इसे ही प्रीफर करने वाले हैं।
इस चीज़ के लिए आप क्या करोगे, लेफ्ट हैंड साइड पे जो ऑप्शन मिलेगा उस पर जा करके व्यू साइट कर सकते हो आप। यहाँ पे आपको एक website देखने को मिलेगा। ये लुक हर साल चेंज होता है, पर ईयर ये जो लुक है वो चेंज होता है। तो बहुत बेकार सा लुक होता है ये। आप डैशबोर्ड में आ जाएं, अपीयरेंस, और यहाँ से आपको जाना है थीम्स पे। यहाँ पे आने के बाद ऐड न्यू थीम। ध्यान दे, WordPress को यूज़ करने के लिए इंटरनेट कनेक्टिविटी आपको चाहिए, भले ही लोकल होस्ट पे करो, इंटरनेट तो आपको चाहिए। यहाँ पे आकर के आपको सर्च करना है एस्ट्रा। ये जो लुक है ये हर साल चेंज होता रहता है, तो लुक पे ध्यान ना दे। स्पेलिंग आपका A S T R A Astra होना चाहिए। इंस्टॉल पे क्लिक करें। इंस्टॉल होने के बाद एक्टिवेट करें। एक्टिवेट होने के बाद जो भी एक्स्ट्रा थीम है एस्ट्रा को छोड़ करके आप उसे डिलीट करें ताकि आपकी website थोड़ी सी फास्ट हो जाए। थीम्स यहाँ पे एक ही एक्टिव हो, बाकियों को आप डिलीट करें। तो मैंने एक डिलीट कर दिया है, सिमिलरली मैं बाकी दो को डिलीट कर रहा हूँ। ऑलराइट, सो मैंने यहाँ पे बाकी तीनों एक्स्ट्रा थीम को डिलीट कर दिया। यहाँ पे एक ऑप्शन है ऊपर गेट स्टार्टेड का, इसके ऊपर क्लिक करें तो ये एक्टिवेट हो रहा है। इसके बाद ये आपको बोलेगा select page builder. Page builder वो टूल है जिसके ज़रिए आप अपने पेजेस को बनाओगे, उसमें चेंजेस करोगे, कस्टमाइज़ करोगे। मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एलिमेंटर का, तो इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे आकर के आपको सर्च करना है B B Q। B B Q लिखने के बाद ये वाला एक थीम आपको मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इंपोर्ट कंप्लीट साइट पे क्लिक करें। यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है WordPress में आपको कितनी नॉलेज है, किसके लिए website बना रहे हो ये। इसके बाद आपको अपना फर्स्ट नेम, ईमेल पास करना है और इसके बाद आपका website का इंपोर्ट का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। मैं करंटली ट्यूटोरियल बना रहा हूँ तो मैं इसको स्किप कर दूंगा। जैसे ही मैं स्किप पे क्लिक करूंगा मेरा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा और कुछ ही मिनट्स के अंदर मेरी थीम जो है वो इंपोर्ट हो जाएगी। तो आप चेक कर सकते हो थीम हमारा इंपोर्ट हो चुका है। अगर ये पीछे आपको प्रीव्यू का फॉल्स आपके केस में भी दिखाई देता है, ये फॉल्ट वगैरह, तो ये because of theme issue, internet connectivity issue हो सकता है। Don't worry about that. आप चाहें तो इस मैसेज को कट कर सकते हो। ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप चले जाओगे अपने व्यू साइट पे और यहाँ आने के बाद आप बस अपने website को रिफ्रेश करके देखो, आपका जो थीम है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से ये वर्क करेगा। जो मैंने आपको डेमो में दिखाया वो ऑलरेडी बन करके तैयार है। हमें बस इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करना सीखना है और अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ करके कुछ एनिमेशंस को परफॉर्म करना है। ये कैसे होगा, इस चीज़ के लिए आपको ये पेज ओपन करके रखना है। सबसे पहले तो आप मैंडेटरी चीज़ों को यहाँ पे कर लेते हैं। ये जब आप पेज ओपन करोगे ना, जिस भी पेज में आपको चेंजेस करने हैं उस पेज को देखो, जैसे करंटली हम होम पेज पे हैं और यहाँ पे एक ऑप्शन है एडिट विद एलिमेंटर। मैं इसको न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। तो ये एलिमेंटर में ओपन हो चुका है। अगर आपको यहाँ पे कोई भी स्पेलिंग चेंजेस करने हो आप बहुत इजीली कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पे कर देता हूँ लेट अस से C B Q. तो आप बहुत इजीली कर सकते हो, आप यहाँ से चेंज करो चाहे इस जगह से चेंज करो। अगर आपको यहाँ पे करना पड़ता है, लेट us से इंडिया के लिए I N लिखना है, हो गया। जो भी आपको चेंज करना हो, इस पे एडिट करें, इस बटन का टेक्स्ट क्या होगा वो यहाँ से चेंज कर लो। बटन पे क्लिक करने पे कौन से पेज पे जाएगा वो यहाँ दे दो। एक्सप्लोर मोर पे क्लिक करने पे कौन से पेज पे जाएगा क्लिक करके उसका लिंक पास कर दो। मैं फिलहाल इसको अपडेट करता हूँ, आपको दिखा दूँ मैं यहाँ पे सी आया या नहीं या इन आया या नहीं। यहाँ पे आते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो आप चेक करोगे ये डिटेल्स यहाँ पे चेंज हो चुके हैं, राइट। इसी तरीके से जो भी आपको चेंज करना हो, लेटेस्ट से आपको ये पसंद नहीं आया, ये आइकन पसंद नहीं आया, आइकन पे क्लिक करो, यहाँ आ जाओ, चूज़ इमेज पे आ जाओ, मीडिया लाइब्रेरी पे चले जाओ। बहुत सारे आइकन्स ऑलरेडी इस website पे हैं, अगर आपको खुद का अपलोड करना है तो यहाँ से अपलोड कर लोगे, वरना आप इनकी गैलरी से भी इमेजेस को पिक कर सकते हो। लेटेस्ट से मैं इसको इंसर्ट करके दिखाता हूँ, सीधे वो इंसर्ट हो गया। स्टाइल में जाएंगे और थोड़ा सा इसका साइज जो है वो इंक्रीज कर देंगे यहाँ से विड्थ को, बेटर लग रहा है। सिमिलरली आपको कंटेंट चेंज करना है, यहाँ पे आके टाइप कर दो। लेटेस्ट से मैं लास्ट में आके कहता हूँ हेलो, तो आपने देखा वो आ गया। अपडेट पे क्लिक करते हैं। अगर आपको किसी भी इमेज को चेंज करना हो तो यहाँ पे आ जाओगे, इमेज के ऊपर क्लिक करना, ये ऑप्शन दिखेगा। अगर नहीं दिखता है तो स्टाइल में जाओगे तो दिख जाएगा, ठीक है। तो मैंने इमेज पे क्लिक किया, चूज इमेज का ऑप्शन आया, मीडिया लाइब्रेरी से इस थीम के अंदर जो इमेज पड़े हैं वो अच्छा लगता है तो ठीक है, वरना अपलोड पे जाओ, अपने कंप्यूटर से जो इमेज आपको इंसर्ट करना हो वो ड्रैग करो, यहाँ ला करके ड्रॉप करो। मेक श्योर वो आपके website के थीम के अकॉर्डिंग इमेज जो है वो मैच करता हो, तभी वो देखने में अच्छा लगेगा। ये बार्बर शॉप की सीरीज़ है, जो मेरा HTML का प्रोजेक्ट था उसका इमेज मैंने आपको यहाँ पे लगा के दिखा दिया है। अपडेट पे क्लिक करना है। अपडेट हो जाने के बाद अपनी website पे आ जाओ। करंटली ये लगा हुआ है, रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश होने के बाद ये इमेज आपका यहाँ पे चेंज हो जाएगा। सिमिलरली आपको जो भी चेंजेस करने हो पूरे website पे आप इसी तरीके से करोगे। एलिमेंटर के ज़रिए आप नेविगेशन को चेंज नहीं कर सकते, फुटर को चेंज नहीं कर सकते। ये जो है आपको WordPress के कस्टमाइज़र से चेंज करना होता है, वो भी हम सीखेंगे। फिलहाल बात करते हैं इसमें एनिमेशन कैसे लगाएं। अगर मैं इसको रिफ्रेश करूँ तो ऑलरेडी ये जो मेन सेक्शन है वो एनिमेशन के ज़रिए ही आ रहा है, तो इसको एनिमेट करने की ज़रूरत नहीं है। ये भी एनिमेटेड है। बाकी इन चीज़ों को एनिमेट करना सीखते हैं। जिस भी चीज़ को एनिमेट करना है उस पर क्लिक करें, एडवांस पे आ जाए, मोशन इफेक्ट पे आ जाए और डिफ़ॉल्ट को हटा करके बहुत सारे एनिमेशन हैं, हर एक पे क्लिक करके देखें आपको जो अच्छा लगे। तो मैं एक काम करता हूँ, बारी बारी यहाँ पे हर एक के ऊपर एनिमेशन परफॉर्म कर देता हूँ। मैं इसके ऊपर भी एनिमेशन लगा रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे आ गया, मोशन इफेक्ट पे आके रोल इन वाला एनिमेशन जो है वो परफॉर्म कर रहा हूँ। तो यहाँ पे आते हैं और इस इमेजेस के ऊपर भी हम यहाँ पे एनिमेशंस को परफॉर्म करेंगे, ठीक है। चलो ये हो गया। फिर आप इसके ऊपर क्लिक करो, एडवांस पे आ जाओ, मोशन इफेक्ट, और यहाँ से चलो वही एनिमेशन हम लगाते हैं और इस जगह पे भी उसी एनिमेशन को अप्लाई करेंगे।
अपडेट करते हैं। अपडेट होने के बाद अपनी website पे आ जाएंगे, रिफ्रेश करके चेक करेंगे तो आप देख सकते हो इस जगह पे आपको एनिमेशन देखने को मिलेगा। सिमिलरली जहां भी आपको जो भी एनिमेशन परफॉर्म करना है बहुत ईजिली हो जाएगा। जैसे कि मैंने अपने प्लेट्स के ऊपर राउंड वाले एनिमेशन लगाए थे जहां तक मुझे याद आ रहा है। सो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, एडवांस पे जाता हूँ और देखते हैं वो कौन सा वाला एनिमेशन था। I think यहाँ पे आ जाएगा हमारा रोटेट वाला कोई था, रोटेट इन। तो मैं रोटेट इन को सेलेक्ट करूँगा। यस, ये वाला था। और सिमिलरली इस इमेज के लिए भी एडवांस मोशन इफेक्ट और रोटेट इन, तो ये वाला एनिमेशन था। मैं इसको अपडेट कर देता हूँ। अपडेट होने के बाद आते हैं अपनी website पे। ये इस जगह पे लगा हुआ है एनिमेशन, तो हम इसके ऊपर क्लिक करके देख लेते हैं। तो आप चेक कर सकते हो ये रोटेट होकर के आ रहा है। सिमिलरली जो भी एनिमेशन, जो भी चेंजेस परफॉर्म करना हो एलिमेंटर के ज़रिए बहुत ईजिली आप कर सकते हो। मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है। अगर आपको किसी और पेज पे चेंजेस करने हैं जैसे कि अबाउट अस, तो अबाउट अस के पेज पे आ जाओगे। अबाउट अस के पेज पे आने के बाद इसे भी आपको एलिमेंटर पे ओपन कर लेना है। मैं पिछले वाले एलिमेंटर को कट कर देता हूँ। एलिमेंटर में आने के बाद जो भी चेंजेस आपको करना है, अबाउट अस की जगह पे आपको एक और फुल स्टॉप लगाना है लास्ट में, ये देखो हो जाएगा। सेम चेंजेस जो आपने मेन पेज पे किया, सेम एनिमेशन जो आपने मेन पेज पे लगाया, उसी तरीके से आपको यहाँ भी चेंजेस करना है, वो आपको रिफ्लेक्ट हो करके दिखेगा। एक बार आपका चेंजेस हो जाए तो आप इसको अपडेट करोगे। ऊपर आते हैं तो यहाँ पे हम चेक कर पा रहे हैं रिजर्वेशन का एक ऑप्शन है जो कि आपको इस थीम में पेड पड़ेगा। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया आप WordPress के प्लेलिस्ट से इस रिजर्वेशन को कैसे एक्टिवेट करना है फ्री ऑफ कॉस्ट, वो आप उस वीडियो को चेक कर सकते हो। स्विगी और जोमेटो क्लोन जहाँ पे मैंने बना के दिखाया था एंड्रॉयड एप्लीकेशन के साथ। तो अभी हमें इसको रिमूव करना है। मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया ये सेक्शन और नेविगेशन सेक्शन और फुटर सेक्शन एलिमेंटर से करना ऑलमोस्ट 99% थीम में इम्पॉसिबल है। वो WordPress के कस्टमाइजर से होता है। तो उस चीज़ के लिए आप इसको क्लोज कर सकते हो चाहो तो, और आ जाओगे अपने WordPress के डैशबोर्ड में। डैशबोर्ड में आ जाओ आप। डैशबोर्ड में आने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा अपीयरेंस, कस्टमाइज। डैशबोर्ड ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा, हमें इसको रिमूव करना है। और यहाँ पे आप देख रहे हो आइकन आ रहा है एडिट का। हम सबसे पहले एक काम करते हैं, ये जो ऊपर है ना हमारे पास ये जैम्प का एक आइकन, और इसे चेंज करते हैं पहले तो। इसके लिए आप जाओगे हेडर बिल्डर पे, यहाँ पे एक आपको ऑप्शन मिलेगा लोगो का। नीचे स्क्रॉल करोगे तो एक ऑप्शन मिलेगा सेलेक्ट साइट आइकन। अगर आपके पास computer में कोई फाइल है जो आपको रखना हो तो यहाँ से अपलोड करें, जैसे हमने इस बार्बर वाले को किया था। अगर आपको थीम लाइब्रेरी या मीडिया लाइब्रेरी से कोई आइकन पसंद आ जाए जो आप यहाँ पे चेंज करना चाहोगे तो आप उस पर क्लिक करो, सेलेक्ट पे क्लिक करो, क्रॉप इमेज करो क्योंकि ये जो इमेज है वो स्क्वायर होना चाहिए, और पब्लिश पे क्लिक करो।
पब्लिश होने के बाद अपनी website पे आकर के आप रिफ्रेश कर सकते हो। इस जगह पे वो चेंजेस आपको देखने को मिल जाएंगे। सी दिस, वो चेंज हो गया। Cyber just another WordPress website, उसे भी हम चेंज कर लेंगे, लेकिन उससे पहले इसे यहाँ से हटा देते हैं। इसे हटाने के लिए सेम काम, आप बैक आ जाओ, हेडर बिल्डर पे आ जाओ। अगेन हेडर बिल्डर पे आने के बाद आपको ऑप्शन मिलेगा प्राइमरी मेन्यू, इस पे क्लिक करें। लोगो आपका इस जगह पे लगा हुआ है, प्राइमरी मेन्यू आपके ये वाले हैं, ये बटन आपका रिजर्वेशन का है जो कि पेड है, तो इसको आप यहाँ से कट करेंगे और पब्लिश करेंगे। पब्लिश होने के बाद अपनी website पे आ जाओ, रिफ्रेश करके चेक करते हैं तो यहाँ पे वो रिमूव हो चुका है। ऑलराइट, सो बहुत इजीली हमने इसको रिमूव कर दिया, एनिमेशंस को भी परफॉर्म कर लिया है। अब cyber just another WordPress website की जगह पे बीबीक्यू लिखना है, तो इसके लिए यहाँ आ जाओ, क्लोज पे क्लिक करो ताकि आप डैशबोर्ड पे डायरेक्टली पहुँच सको। और यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स का, इसके ऊपर जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद ये रहा आपका site title, tag line. Site title को मैं कर रहा हूँ यहाँ पे बीबीक्यू, तो मैंने यहाँ पे लिख दिया BBQ. Just another WordPress website को रिमूव कर देते हैं और यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आपको सेव चेंजेस पे क्लिक करना है। चेंजेस सेव होने के बाद अपनी website पे आकर के रिफ्रेश करें तो आप चेक कर सकते हो बीबीक्यू यहाँ पे आ चुका है। इसी तरीके से आपको जो भी चेंजेस करने हो आप कर सकते हो। फुटर को भी अगर चेंज करना है तो यहीं WordPress के अपीयरेंस कस्टमाइजर से वो होता है, यहाँ पे आपको मिल जाएगा फुटर, तो आप फुटर सेक्शन को यहाँ से चेंज कर सकते हो। मैं फिलहाल इसको क्लोज कर देता हूँ। तो आप चेक कर सकते हो पूरी की पूरी website आपकी रेडी है और बन चुकी है। अब ये सारा काम आपने लोकल होस्ट पे किया है, जिन्होंने ऑनलाइन किया है उनके लिए अच्छी बात है, बट हमने लोकल होस्ट पे किया है तो इसका एक बैकअप फाइल बनाना पड़ेगा। उस चीज़ के लिए आप आ जाओगे plugins पे और बैकअप फाइल को जनरेट करके हमें उससे ऑनलाइन माइग्रेट करना पड़ेगा। प्लगइन पे आने के बाद ऊपर जाओगे आप ऐड न्यू प्लगइन पे। ऐड न्यू प्लगइन ओपन होने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और सर्च करोगे all in one W P migration. तो आप यहाँ पे लिख लोगे all in one W P migration. तो मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ। आइकन इसका ये वाला है, तो आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपको इसको एक्टिवेट करना है। ये हो जाने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलेगा all in one W P migration, इस पे जा करके एक्सपोर्ट पे क्लिक करें। एक्सपोर्ट पे यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा एक्सपोर्ट टू फाइल के ऊपर क्लिक करें। इस प्रोसेस को एक दो मिनट का टाइम लग सकता है, वेट करें। आप चेक कर सकते हो डाउनलोड का एक ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखने को मिलेगा, आप उसके ऊपर क्लिक करें। ये कुछ सेकंड्स में डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद आप चाहो तो इसे क्लोज कर सकते हो। ये आपकी website रेडी है। हम एक काम करते हैं, अपने ऑनलाइन वाले domain के ऊपर आ जाते हैं।
तो ये मेरा domain था जो मैंने सेलेक्ट किया था, जो आपने domain सेलेक्ट किया है उस पर slash W P minus admin लिखे, उसके WordPress डैशबोर्ड को लॉगिन कर ले। लॉगिन करने के बाद plugins पे आपको जाना है, ऐड न्यू प्लगइन पे जाना है और यहाँ से आपको same plugin all in one W P migration को ढूंढ लेना है और इसे इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद एक्टिवेट करें। एक्टिवेट होने के बाद आप डैशबोर्ड पे आ जाओ। लेफ्ट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलेगा all in one W P migration, import पे क्लिक करें। लोकल होस्ट से आपको एक फाइल एक्सपोर्ट करके बाहर निकालना होता है। ऑनलाइन सर्वर के ऊपर आपको इसे इंपोर्ट करना होता है, जो कि हमारे केस में domain रेसर है। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको, आप क्या कर सकते हो, अपने इस फाइल को यहाँ से ड्रैग कर सकते हो और अपने hosting के ऊपर ड्रॉप कर सकते हो। इस प्रोसेस को कुछ मिनट्स का टाइम लग सकता है, ऑलमोस्ट 90 एमबी की फाइल है। आप इस प्रोसेस को पूरा होने दोगे। मैं इसको क्लोज कर रहा हूँ, रीज़न इज़ मेरी website ऑलरेडी ऑनलाइन है, ऑलरेडी लाइव है, जो कि आप लोगों ने चेक किया है डेमो के अंदर, राइट। तो मुझे सेम प्रोसेस को दोबारा करके कोई ज़रूरत नहीं है, यही चीज़ दोबारा ऑनलाइन आ जाएगी जो कि ऑलरेडी है। लेकिन आप इस प्रोसेस को पूरा होने दोगे, फिर आपकी जो website है वो domain के ऊपर और domain रेसर के hosting के ऊपर लाइव आ जाएगी, पूरे दुनिया से कोई भी इसको चेक कर पाएगा। तो आपने देखा बहुत ईजी वे में WordPress को यूज़ करके हमने एक Restaurant के लिए website क्रिएट कर लिया है काफ़ी सारे एनिमेशंस के साथ। उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आ चुका होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जाकर के देखें, यहाँ पे आपको web designing, web development, software development, game development, programming बहुत कुछ है जो मैंने करा रखा है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.